जरी सोंगार, भगवती एक एजेट सीज मा आपनों हादी स्वावत छे, आजे आपने वाद करी सो, सहारा इंडिया परिवार के मन सहारा स्वी सुगरत दोई मिल से सहारा इंडिया परिवार की स्थापना इस विशन 1978 में गोरगपूर्थ गाउं से कुई थी, पुन्जी के नाम पे थे दो हजार रुपईये, एक ओफिश, एक टेबल, तीन खुर्सिया और एक स्कूटर, देखते ही देखते सहारा सी सुब्रत रोई की महनत रंग लाई और यह परिवार भारत के सबसे बड़े परिवारों में से, फाइनसियल सबसे बड़े परिवारों में से एक हो गया अब सहारा परिवार के पास है 12,00,00 से अधिक कारिया करता, 500 से अधिक साखा है, 1,80,000 रुपईये से भी ज़्यादा परिसम बतिया एसे में देखा जाए तो भारतिय रेलवे के बार सबसे ज़्यादा रोजकारी देने वाली कोई कंपनी बन गई है तो वो है सहारा इंडिया परिवार सहारा सी सुब्रत लोई के बाले में कहा जाए तो अभी 15 में अगश्ट और 26 में जानी वारी जो के हमारे राष्टिय परव है सहारा इंडिया परिवार में यह परव बड़ी ही धांग धुम से मनाया जाता है इसे प्रतीत होता है कि सहारा सी सुब्रत लोई अपने डेश के बाले में क्या सोचते है और एक बात बोलू दोस्तों जो आदमी जो यक्ति अपने डेश के बारे में अच्छा सोचता है ना वो आदमी बहुत ही अच्छा होता है यहां मुझे सहारा इंडिया परिवार में से सबसे अच्छी से अच्छी बात लगी है तो यही है कि यह दो परव यहां पर बड़ी धुम धाम से मनाया जाते हैं अब बात करते हैं, सहारा इंडिया परिवार में जो मुझे बहुत ही एक अच्छी चीज लगी उसके बारे में बात करते हैं Just example, किसी भी आदमी ने 6 साल का M6 खाता खुलवाया है और अगर उस आदमी ने केवल एक ही किस्त बरी है तो सहारा इंडिया परिवार जब उसके 6 साल पूरे होगे तब वो रकम भी देगी और उच पर व्याज भी देगी यहां एक ही कमपनी में होता है डूसरी कोई financial कमपनी हो तो उसमें यह नहीं हो सकता इसलिए सायद इतनी controversies होने के बाद भी लोग सहारा इंडिया परिवार से जुड़े हुए है अब बात करते हैं मेरा यह वीडियो अपलोड करने का भी एक कारण है 5-6 लोग इसे आते हैं जो सहारा इंडिया परिवार के बारे में अपनी राही रखते हैं उसकी बात करें तो वो लोग जिसे पुरा भारत वर्ष नहीं पूरी दुनिया पुरा विस्व जिज़े पहचानता है चलिए वो क्या कहते हैं सावारा इंडिया परिवार के बारे में सुनते हैं सबसे पहले बात की जाये श्री अतल बिहारी वाजपेग के बारे में श्री अतल बिहारी वाजपेग जेद ग्रेड पं सच लेज़ेंड ऑप незाई इंडियान हिश्ठ्री जपली ग्रेड की वो जशत्ता में आये तब उन्होंने उन्नी 20 को अठ़ा नहें औरू परिक्शन करवाया अरूप परिक्षन का पूरा श्रे जाता है श्री अटल बियारी वाजपेई को और श्री एपी जी अदुल कलाब को जब उन्होंने अरूप परिक्षन किया तब अमेरिका ने उस पर पावंदी लगाई तब अटल बियाली वाजपेजी ने कहा था कि बारत एक स्वतंत्र देश है और अपने बारे में वो जो चाहे वो कर सकता है जिसे जो करना है वो कर सकता है यह से श्री अटल बियाली वाजपेजी ने साहरा इंडिया परिवार के बारे में क्या कहा था श्री अटल बियाली वा परिवारों की पूरी देख भाल करने का जिम्मा लिया है हमें विश्वात है इस तरह के और भी परिवार मैदान में आएंगे और डेश के पृती अपने करतज का पालन करेंगे और अब बात करते हैं तो वोल इस टेज एंड ग्रेटर एक्टर इन दो वोल वोन एन वान ओनली ओन बी अमिता बचल स्री क्या कहते हैं सहारा इंडिया परिवार के बारे में आईए सुनते हैं व्यापार की दुन्या में उद्योग समूह तो बहुत हैं मगर सहारा इंडिया जैसा परिवार नहीं है एक ऐसा परिवार जो समूहिक भौतिक वाद में विश्वास करता है एक ऐसा परिवार जो बाजार से अधिक व्यवहार को संपदा से अधिक संसकार को कीमतों से अधिक मूलियों को संख्या से अधिक गुणवक्ता को धर्म से अधिक राष्ट को और धन से अधिक मनुष्य को महत्व देता है एक ऐसा परिवार जिसमें कोई कारी करता नहीं सब ही कर्मयोगी है कोई मालिक नहीं केवल अभी भावक है विश्व के इस सबसे संदर सबसे बड़े सबसे अनुशासित परिवार के अभी भावक है श्री शुबरत्राई सहारा जिने हम प्यार और आदर से सहारा शिक्रते है करम कर आये है सबस्का सहारा बर्चे ला जिम्सक्रते कि लावक है झाल झाल दोस्तों यह हमारे वो लेजन है जिसे देश ही नहीं पूरा विश्व पहचानता है उसकी राहे सारा इंडिया परिवार के बारे में यहां देखे मैं यह नहीं कहता कोई दिक्कत नहीं है मैं यह भी नहीं कहता कि कोई समस्या नहीं है पर उसमें भी क्या खूब का है स्वामी विवे कानन जीन, in a day, when you across any problem, it will be sure you are traveling in a wrong path, और था, जिस दिन आपके सामने समस्या ना हो, तब आप समझे कि आप गलत रास्ते पर चल रहे हैं, और हमें क्या है, एक सिंपल सी बात है, यह परिवार ने हमें बहुत कुछ लिया है, मान, सन्मान, और जमा करता, जिसने हमें सबसे प्यारी चीज़ दिये, पैसा, पैसा, सब कुछ नहीं, लेकिन बहुत कुछ तो पैसा है, हमें क्या करना है, सिंपल सी बात है, एक नाव है, इस नाव पर एक तरफ सारा इलिया परिवार कमपनी है, एक तरफ सारा इलिया कमपनी है, दूसरी तरफ हमारे जम चलानी है, सामने ही किनारा मोजूद है, सामने ही सुनारा पविस्थ्य मोजूद है, और वहाँ पर हमें पहुचना है, और इस पर भी स्वी, अरीवन स्राइट बच्चर, फादर ओप द बीग बी, ग्रेट पर इंद वोल्ड ने पहुत खुब कहा है कि लहरों से डरकर नो का पार नहीं होती, लहरों से डरकर नो का पार नहीं होती, और कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती, नन्नी चीटी जब डाना लेकर चलती है, चर्ती दिवार पर सो बार भिसलती है, मन का विश्वास रगों में साहस बरता है, चकर गिरना गिर कर चलना ना करता है, आखिर उसकी मैनत बेकार नहीं होती, और कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती, डुक्किया सिंदु में गोटा खोर लगाता है, जा जा कर खाली हाथ, वो लोट कर आता है, मिलते नहीं सहजी मोती गहरे पानी में, मुठी उसकी हर बार खाली हाथ नहीं होती, और कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती, और सपलता एक चुनोती है, इसे स्विकार करो तुम, क्या रहे गई कमी देखो और सुधार करो तुम, जब तक ना सपलो नीन चेन को त्यागो तुम, संगर्स का मैदान चोड़ कर मत बागो तुम, कुछ किये बिना ही जेजे कार नहीं होती, कुछ किये बिना ही जेजे कार नहीं होती, और कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती, कोसिस करने वालों की कभी हार नहीं होती हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए सेर कीजिए और कोमेट कीजिए ठेंक्यू ठेंक्यू वेली माच